दोस्तों, अभी के समय में भीम यूपीआई की तरफ से साढ़े सात सौ रुपये का हमें कैशबैक दिया जा रहा है, जो कि बिल्कुल फ्री में दिया जा रहा है। डेढ़ सौ रुपया हमें अलग मिलता है और छः सौ रुपया हमें अलग मिलता है। तो दोस्तों, अगर आपके पास मोबाइल फ़ोन है और उसमें इंटरनेट है तो इस ऑफर का लाभ आप जरूर उठाइएगा। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे इस कैशबैक को हम क्लेम कर सकते हैं बिना एक भी रुपया खर्च किए। तो इसके लिए सबसे पहले हमें भीम ऐप डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। ये इंडिया का ही एप्लीकेशन है, तो इजीली इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को बढ़ावा देने के लिए ये कैशबैक हमें दिया जा रहा है। तो सबसे पहले डाउनलोड करेंगे, उसके बाद ओपन करेंगे। अब ओपन करेंगे तो सबसे पहले हमें लैंग्वेज चूज करना होगा। तो जिस भी लैंग्वेज में आप यूज करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करेंगे। चलिए मैं इंग्लिश ही सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए इसका सभी फीचर्स बताया गया है, स्क्रॉल करके देख सकते हैं। जस्ट यहाँ प्रोसेस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसको हमें परमिशन देना होगा, तो इसको अलाउ करेंगे। अब जैसे ही अलाउ करते हैं तो यहाँ पे हमें मोबाइल नंबर से इसको वेरीफाई करना होगा। तो जो भी सिम इसमें लगा होगा वो यहाँ पे ले लेगा। जस्ट इस पर क्लिक करना है। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक ही फिल हो जाएगा। ये वेरीफाई करेगा कि जिस नंबर से आप इसमें रजिस्टर कर रहे हैं वो नंबर इसी में है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास रजिस्टर के लिए ओटीपी आ गया है और ओटीपी यहाँ पे ऑटोमेटिक ही फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए अब हमें इसमें पिन सेट करने के लिए बोला जाता है। तो जब भी इस ऐप को ओपन करेंगे तो इस पिन का ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पे चार अंक का एक पिन डालेंगे, उसी पिन को यहाँ पे दोबारा डालेंगे कंफर्म करने के लिए। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही पिन सेट करते हैं तो यहाँ पे हमें बैंक अकाउंट लिंक करना होगा। आप चाहे तो रुपे का क्रेडिट कार्ड भी इसमें लिंक कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसमें बैंक अकाउंट लिंक करूंगा, तो मैं इस पर क्लिक करता हूं। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे। तो जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उसी बैंक को यहाँ पे लिंक करेंगे। तो जैसे मान लीजिए कि हमारे पास कोटक का बैंक है, तो मैं यहाँ पे कोटक बैंक को लिंक करूँगा। तो यहाँ पे मैं कोटक सर्च करता हूँ, तो यहाँ पे आ गया है कोटक महिंद्रा बैंक, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए अब हमारा इसमें बैंक लिंक हो गया है, मैसेज भी आ गया। तो इसमें बैंक लिंक कर लेना है। अगर आप यूपीआई आईडी पहले नहीं बनाए हैं तो यहाँ पे यूपीआई आईडी भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मेरा यूपीआई आईडी बना हुआ है। अब यहाँ पे गो बैक पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए हमें यूपीआई लाइट एक्टिवेट करने के लिए बोला जाता है, जस्ट इसको कैंसिल कर देना है। अब जैसे ही कैंसिल करते हैं तो हम आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर और अब हमें यहीं पे कैशबैक मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए कैशबैक लेने के लिए यहाँ पर देखिए ऊपर आपको कुछ बैनर शो कर रहा होगा। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके देखेंगे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए दो तरह का आपको बैनर शो होगा। यहाँ पे पहले वाले में बताया जाता है कि आपको इंस्टेंट तीस रुपये का कैशबैक मिलेगा, ये हमें पाँच बार मिलता है तो एक सौ पचास रुपये ये हो गया। इसके अलावा यहीं पे देखिए एक और बैनर शो हो रहा है जिसमें हमें बताया जाता है कि सात सौ पचास रुपये का हमें इंस्टेंट कैशबैक मिलेगा। तो यहाँ पे दो तरह का कैशबैक है जो कि वीडियो के शुरू में मैं आपको बताया था।
तो ये कैसे मिलेगा, वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो 30 वाला कैशबैक है इसको हम रिडीम करेंगे, इसको अपने बैंक में लेंगे। तो इस बैनर पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बताया जाता है कि यहाँ पे आपको तीस रुपये का कैशबैक मिलेगा और यहाँ पे इसके लिए आपको सौ रुपये का ट्रांजैक्शन करना होगा। यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्शन के लिए बताया जाता है फूड एंड ट्रेवलिंग कैटेगरी का मर्चेंट क्यूआर कोड हो, उस पर आप सौ रुपये का पेमेंट करेंगे तो आपको तीस रुपये इंस्टेंट कैशबैक मिलेगा और ये मिलेगा पाँच बार। तो टोटल रुपये यहाँ पे फ्री में हमें कितने मिलेंगे, एक सौ पचास रुपया। अब कैसे हमें food and travelling category merchant QR code क्या होता है और कैसे पेमेंट करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये पहला कैशबैक हो गया। इसके अलावा यहाँ पर देखिए एक और ऑप्शन दिखेगा, रुपे का क्रेडिट कार्ड, इस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपके पास रुपे का क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे इसको लिंक करके अगर वन टाइम पेमेंट करते हैं तो यहाँ पे सौ रुपये का हमें कैशबैक मिलेगा और सौ का ही पेमेंट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर बताया जाता है कि तीन ट्रांजैक्शन के बाद जब आप यहाँ से मतलब स्पेंड करते हैं दो सौ रुपया तो आपको तीस तीस रुपये का यहाँ पे कैशबैक मिलता रहेगा। यहाँ पे आपको फाइव ट्रांजैक्शन करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पे हमें साढ़े सात सौ रुपये का कैशबैक मिलता है, ठीक है। तो अगर आपके पास रुपये का क्रेडिट कार्ड है तो इसको लिंक करके पेमेंट कीजिएगा और आपको कैशबैक रिडीम हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास रुपये का क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आप इसको रिडीम कर सकते हैं। इंस्टेंट रिवार्ड पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए जो बताया जाता है कि food and travelling category merchant QR code पे पेमेंट करके ये 150 का आप कैशबैक ले सकते हैं। तो अब मैं आपको सिखाता हूँ कि फूड एंड ट्रेवलिंग कैटेगरी क्या है, मर्चेंट क्यूआर कोड क्या होता है। तो इसके लिए देखिए हमें कोई भी किसी भी एप्लीकेशन का बिजनेस अकाउंट बनाना होगा। जैसे गूगल पे है तो Google Pay for business, Paytm है पेटीएम का भी बिजनेस एप्लीकेशन है और फ़ोन पे, फ़ोन पे का भी बिजनेस एप्लीकेशन है। तो उनमें से किसी का भी आपको अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे फ़ोन पे का बिजनेस अकाउंट बनाना चाहता हूँ तो इसके लिए यहाँ से आएंगे बैक। उसके बाद ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इसको डाउनलोड करके ओपन करेंगे। अब जैसे ही ओपन करेंगे तो मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना होगा। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद वेरीफाई, उसके बाद हमारे नंबर पर पाँच अंक का ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक ही ले लेगा। तो ओटीपी ले लेगा तो वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे सभी चीज़ें बताया जाता है कि जब आप अकाउंट क्रिएट कर लेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन दिखेगा फिनिश का, फिनिश पर क्लिक करेंगे। फिनिश पर क्लिक करेंगे तो इसको हमें परमिशन देना होगा। यहाँ अलाउ एसएमएस पर क्लिक करके इसको तीन चार बार परमिशन देना होगा। तो इसको परमिशन दे देंगे, अलाउ कर देंगे। अब जैसे ही अलाउ कर देते हैं तो आप आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पर। यहाँ पे मैं पहले भी इस पे अकाउंट बनाया था तो इसमें सक्सेसफुल लॉगिन हो गया। जब आप इस पर पहली बार अकाउंट बनाएंगे तो आप अपना नाम, बिजनेस का कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो जब भी कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे तो उसमें फूड एंड ट्रेवलिंग कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है, चाहे आप इसका अकाउंट बनाइए या फिर गूगल पे फॉर बिजनेस का बनाइए, ठीक है।
तो यहाँ पे कैटेगरी में आपको फूड एंड ट्रेवलिंग सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर देखिए नीचे काफ़ी सारा ऑप्शंस आएगा। यहाँ अकाउंट वाले पर मैं क्लिक करता हूँ। अकाउंट वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए पहली बार अकाउंट बनाएंगे तो इसमें बैंक अकाउंट भी ऐड करना होता है, तो एक बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन दिखेगा बिजनेस प्रोफाइल, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें हमें बताया जाता है कि इसमें क्या-क्या ऐड करना होता है। तो यहाँ पर देखिए बिजनेस का नेम पूछेगा, तो बिजनेस नेम में आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। और यहाँ पर देखिए फूड एंड फूड का मतलब इसमें कैटेगरी आपको चूज कर लेना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर, एड्रेस, यहाँ पे आप अपने स्टोर का नेम, तो अगर कोई स्टोर है तो उसका नेम दे सकते हैं, नहीं तो आप अपना नेम और अपना पूरा एड्रेस दे देंगे। तो इसमें सभी चीज़ें ऐड हो जाएगा, अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो जब आप इसमें अकाउंट सक्सेसफुल क्रिएट कर लेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो इसके होम पेज पे आएंगे तो अब यहाँ पर देखिए आप अपना ही क्यूआर कोड यहाँ पे निकालेंगे। तो आपका अपना क्यूआर कोड कैसे दिखेगा, तो इसके लिए यहाँ शो क्यूआर कोड पर क्लिक करेंगे। अब शो क्यूआर कोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये हमारा क्यूआर कोड है। यहाँ पे P K C HELP, ये मेरा खुद का क्यूआर कोड है और इसमें मेरा बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। तो इसमें मैं H D F C bank add किया हूँ और जो bhim UPI एप्लीकेशन है उसमें कोटक का बैंक लिंक किया हूँ। तो यहाँ पर देखिए दो बैंक आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्यूआर कोड आ गया है, जस्ट इसका यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेंगे। तो इस तरीके से स्क्रीनशॉट ले लेंगे। उसके बाद अब आपको कुछ नहीं करना है, फिर से bhim UPI में आना है। अब bhim UPI एप्लीकेशन में आएंगे तो वहाँ पे जो भी हम क्यूआर कोड का स्क्रीनशॉट लिए हैं उसी का यहाँ पे क्यूआर कोड स्कैन करना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर देखिए स्कैन का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैमरा ओपन हो गया है। यहाँ पर देखिए गैलरी का ऑप्शन आएगा, गैलरी पर क्लिक करेंगे। गैलरी पर क्लिक करेंगे, गैलरी ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जो भी क्यूआर कोड यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट लिए थे उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अब जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये ऑटोमेटिक स्कैन कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे हमसे अमाउंट पूछेगा कि कितने पैसे का ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा कोटक बैंक लिंक है, तो जैसे यहाँ पे मेरे को 100 का पेमेंट करना है तो यहाँ पे मैं टाइप करूँगा 100 रुपया। यहाँ पर देखिए 100 रुपया मैं टाइप कर दिया। उसके बाद जस्ट यहाँ पे नीचे सेंड का ऑप्शन दिखेगा, सेंड पर मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद यूपीआई लाइट का ऑप्शन आएगा, लेटर पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप अपना यूपीआई पिन डाल करके सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुल 100 रुपये का पेमेंट हो गया। और यहाँ पर देखिए ये 30 रुपये का कैशबैक को मिल गया, 30 रुपये का कैशबैक इंस्टेंट। यहाँ पर देखिए 30 रुपये का कैशबैक रिसीव हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से तीस तीस रुपये का हमें कैशबैक मिलेगा 5 बार। और जो मैं 100 रुपये ट्रांसफ़र किया हूँ वो तो मेरे H D F C bank में चला गया। चलिए यहाँ पे मैं फिर से यहाँ पे पेमेंट करके दिखाता हूँ। तो जस्ट यहाँ क्लोज करता हूँ। उसके बाद यहाँ होम पर मैं क्लिक करूँगा, इस एप्लीकेशन के होम पेज पे आ जाएंगे। उसके बाद फिर से यहाँ स्कैन, उसके बाद गैलरी पर क्लिक करेंगे।
जो भी क्यूआर कोड का स्क्रीनशॉट लिए हैं उस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही स्कैन कर लेगा। यहाँ पर देखिए स्कैन कर लिया, यहाँ पे सौ रुपया हमें ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। सौ कीजिए या फिर सौ से ऊपर कीजिए, लेकिन सौ ही करना है। सौ मैं टाइप करूँगा, जस्ट सेंड पर क्लिक करूँगा, यहाँ लेटर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपना यूपीआई पिन डाल करके सबमिट करेंगे तो ये सौ रुपया सक्सेसफुल ट्रांसफ़र हो जाएगा। सौ रुपया देखिए ट्रांसफ़र हो गया और यहाँ पर देखिए तीस रुपये का कैशबैक फिर से हमें मिल गया। दो बार ये मेरे को मिल गया, एक बार मैं पहले लिया था, तीन बार हो चुका है। यहाँ पर देखिए तीन बार मेरे को तीस तीस रुपया मिल गया और ये पैसा सीधे मेरे बैंक में मिलेगा, ये आपके बैंक में मिलेगा। तो तीन बार मैं ले चुका हूँ, दो बार और मैं यहाँ पे रिसीव कर सकता हूँ। अब ये जो तीस रुपया मिल रहा है ये दिखेगा कहाँ पे, तो इसके लिए जहाँ पे भी बैंक लिंक है, तो जैसे मान लीजिए कि ये बैंक यहाँ पे भीम यूपीआई में भी लिंक है, तो एक बार मैं आता हूँ यहाँ से क्लोज करता हूँ और इसके होम पेज पे मैं आ जाता हूँ। जस्ट यहाँ होम पेज पर मैं क्लिक करूँगा, उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन दिखेगा ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, इस पर क्लिक कीजिए। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरा हिस्ट्री देख सकते हैं। सबसे पहले सौ का पेमेंट किया, तीस रुपये मिल गया, सौ का पेमेंट किया, तीस मिल गया, सौ का पेमेंट किया, तीस मिल गया। इस तरीके से मेरे को मिलता है। तो यहाँ पे बस आपको सौ का पेमेंट करना है। फिर से देखिए मैं सौ का पेमेंट किया और यहाँ पर देखिए अभी मेरे को तीस मिलेगा, तीस रुपया सक्सेसफुल मिल गया। तो दोस्तों इस तरीके से कैशबैक ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको डेढ़ सौ रुपये का कैशबैक मिल गया तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे साथ मिल करके अगर काम करना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं कि ऑनलाइन और भी क्या-क्या तरीका है पैसे कमाने का, तो मैं अपने टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप उस पर क्लिक करके जरूर ज्वाइन कीजिएगा।